परिवर्तन देखें वार एमानव 13 सभाव पहले शादियों में घर की ओरते खाना बनाती थी और नाचने वाली बाहर से आती थी अब खाना बनाने वाले बाहर से आते हैं और घर की ओरते नाचती हैं पहले लोग घर के दरवाजे पर एक आदमी तेनाद करते थे ताकि कोई कुटा घर में ने गुश जाए आज कल घर के दरवाजे पर कुटा तेनाद करते हैं ताकि कोई आदमी घर में ना गुश जाए पहले आदमी खाना घर में खाता था और लेटिन घर के बाहर करने जाता था अब खाना बाहर खाता है और लेटिन घर में आके करता है पहले आदमी साइंकिल चलाता था और गरीब समझा जाता था अब आदमी कार से जिम जाता है साइंकिल चलाने के लिए चारों महत्रकूंड बदलाव हैं वारे मानव तेरा सवभाव लास को हाथ लगाता है तो नहाता है पर बेजवान जीव को मार के खाता है यह मंदिर मस्जिद भी क्या गजब की जगह है दोस्तों जहां गरीब बाहर और अमीर अंदर भीक मांगता है विच्चित दुनिया का कठोर सकते हैं बारात में दुले सबसे पिछे और दुनिया आगे चलती हैं मैत में जनाजा आगे और दुनिया पिछे चलती हैं यानि दुनिया खुसी में आगे और दुख में पिछे हो जाती है गजब तेरी दुनिया का गजब तेरा खेल मुम्बती जला कर मुर्दों को याद करना और मुम्बती भुजा कर जनन दिन मनाना वहर ये दुनिया लाइन छोटी है पर मतलब बहुत बड़ा है उम्र बर उठाया बोज उस कील ने उम्र बर उठाया बोज उस कीलने और लोग तारीफ तस्वीर की करते रहे पाइल हजारों रुपए में आती है पर पेरों में पहनी जाती है बिंदी एक रुपए में आती है मगर माथे पर सजाई जाती है इसलिए किमत माइने नहीं रखती उसका करते माइने रखता है एक किताब घर में पड़ी गीता और कुरान आपस में कभी नहीं लड़ते और जो उनके लिए लड़ते हैं वो कभी उनको नहीं पड़ते नमक की तरह कड़वा ग्यान देने वाला ही सचा मित्र होता है मिठी बात करने वाले तो चापलूस भी होते हैं इतियास गवा है कि आज तक कभी नमक में किड़े नहीं पड़े और मिठाई में तो अक्सर किड़े पड़े जाया करते हैं अच्छे मार्क पर कोई विक्ती नहीं जाता पर बुरे मार्क पर सबी जाते हैं इसलिए दारू बेशने वाला कहीं नहीं जाता पर दूद वालो को गर-गर गली-गली कोने वोने जाना पड़ता है दूद वाले से बार-बार पूछा जाता है कि पानी तो नहीं डाला पर दारू में खुद हातों से पानी मिला कर पीते हैं और अंत में बहुत खूब सुरत पंक्ती इंसान की समझ सिर्फ इतनी है कि उसे जानवर कहो तो नाराज हो जाता है और सेर कहो तो खुश हो जाता है जबकि सेर भी जानवर का ही नाम है सिर्फ अपने तक ही सिमित ना करें सेर जरूर करें दोस्तों अपने फ्रेंड्स को भी दोस्तों I hope आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी ऐसे ही शांदार वीडियो हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे और आप हमारे फेस्बुक पेज़ पे कमेंट करें लाइक करें और इसे फोलो करें ताकि हम और मोटिवेट होके ऐसे ही प्यारे प्यारे वीडियो आपके लिए बनाते रहें थैंक्यू दोस्तों